राम राम भाई सभी गो स्वागत आपका फिर से तो भाई आज हम इस वीडियो के अंदर हरियाना के टोप 10 गौर्मेंट कोलेजिस के बारे में जानेंगे तो भाई सबसे पहले मैं आपको बता दू कि अब की बार हाईयर एजुकेशन हरियाना ने 2020 की एक लिश्ट तियार की है सभी कोलेजिस को रैंक प्रोवाइड की है तो उस हिसाब से भाई टोप 10 रैंक के उपर कौन कौन से गौर्मेंट कोलेजिस आए हैं उन सभी के बारे में माज आपको बताने वाड़ा हूँ तो सबसे पहले भाई ये रैंक किस हिसाब से इन्होंने दी है उसके बारे में जान लेते हैं तो भाई थ्री फैक्टर्स हैं जिसके उपर इन्होंने रैंक प्रोवाइड की है तो भाई, फर्स्ट फेक्टर कौन सा है, फर्स्ट फेक्टर है भाई, quality education, quality education, यानि किस quality की वहाँ पर education कराई जाती है, merit किकनी बनती है students की, उसके उपर, फर्स्ट फेक्टर था, भाई, quality education, जो second factor है वो है placements, यानि कितनी placements हो रहे है, जो placements fair लगते हैं colleges के अंदर, तो क्या rate है placements की उस college की, और जो थर्ड factor है, जो थर्ड factor है, वो है infrastructure and community engagement, यानि बहुत कैसा college बना हुआ है, उसकी physical look कैसी है, और community wise कैसा यानि माउल कैसा एकोलेजीज का तो भाई इन three factors के उपर इन्होंने रेटिंग्स दी है तो चलिए हम जानते हैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक अपील करना चाहता हूं भाई अगर अभी तक चैनल को सबस्क्राइब ने किया है तो ज्याद है ज इसका नाम दूसरा श्रीमती अरुणा आसफ अली ग्रेज़्ट कोलेज कालका है यह को लिज़ को सैकिंद Dragon मिली है उसके बाद है रेंक थर्ड रैंक 3 पर है बाई, गोर्मेंट कोलेज फॉर वोमेंग, GCW में जहाँ पर भी लिखता हूँ तो वाई इसका मतलब है गोर्मेंट कोलेज फॉर वोमेंग, यह सिरफ गर्ल्स का कोलेज है, जो सेक्टर 14 के अंदर है, पंचकुला में इसको रैंक 3 मिली है, आयर एजुकेशन हरि फियाणा की तरफ से, उसके बाद है वाई, रैंक 4 टाइर, यह मुर्मेंट कोलेज फॉर वोमें रो तक जिसको आप IC College भी बोलते हैं वाई इसको rank 5 मिली है अबकी बार उसके बाद rank 6 है यह है Gor건 National College सिरसा इसको वाई rank 6 मिली है यह जैसे PIC के अंदर आप देख सकते हैं यह वाई Gor건 National College सिरसा है उसके बाद rank 7 है वाई Gor건 College नारनोर यह District Mendergad के अंदर है वाई यह मेंदरगड़ वाले स्टूडेंट्स के लिए अगर आप बैटर कोलेज को डुन रहे हो तो भाई यह कोलेज बेस्ट रहेगा आपके लिए उसके बाद है नमबर आठ पर आठ रेंकिंग किसको मिली है वो है गोर्मेंट कोलेज फॉर वुमेन फ्रीदाबाद में यह रेंक नाइन है गोर्मेंट कोलेज फॉर वुमेन बादरगड बादरगड वाले यानि कि बाई जजजर डिस्टिक में आता है बादरगड जजजर वालों के लिए बादरगड एक बैटर ओक्षन है अगर वहां की कोई लड़की है और यह सोच रहे हैं बड़िया गोर्में कोलेज फॉर वुमेन जीन्द यह पीजी कोलेज है और यह आप पिक देख सकते हैं बहुत ही बड़िया कोलेज है गोर्मेंट कोलेज फॉर वुमेन जीन्द तो यह थे जो टोप 10 कोलेजिज थे हमारे लिस्ट के अंदर इनको मैंने आपको शेडूल वाइस दिखाया है एक सीरिज बनाई आपके लिए रेंकवाइज उनके पिक कलेक्ट किये और आपके लिए एक बड़िया स्लाइड फॉम में आपको रिप्रेजेंट किया तो उमीद करता हूं वीडियो बहुत बड़िया लगी होगी और एक बात और आप से करना चाहता हूं गर आप चाहो सेहन सब 10 जाने टोप 10 गोवर्मैंट मोंच पर फॉमेंट के लिए बनां के रेंटियो बनाया वैए प्यार गया केशनिक चैनल को जाओ बाते करो सब्सक्राइब करो उलाकर अपने सभी फ्रेंड के पास शेयर करो जिन्होंने अबकी बारे अडमीशन लेना है और यह सोच रहते कि वाई टोप कोलेजिस कौन से हैं उनके बारे में पता चल जाए और वीडियो देखने के लिए अगें थेंक्यू सो मच